प्रोग्राम आवाज इसलाम लेके हाजरां जी मैं एक पर फिरतों कासी फारू की हर वार्दी तरह एस वार्वी साडेनाल स्टूडी दे वेच इकरा चैरिटेबल ट्रस्ट दे फाउंडर डॉक्टर कमाल अली खान साब मौजूद ने जड़े की एस वेले आईनाई एस पट्याडा दे वेच बतार मुखी अथलीट भी पाग दे से वावावी दे रहे ने और इसलाम तरम दे मसलियां दे माहर ने और अज असी जड़ा इस प्रोग्राम दे वेच आवाज इसलाम दे वेच जड़ा चार्चा करांगी ओ चार्चा करांगी और चार्चा करांगी कुरान दे उती आखिर कुरान नो इन्नी एहमियत क्यों देती गिया इसलाम मजभ दे वेच इसलाम तरम दे वेच पहला गला शुरू करने तो पहला एक वार स्वागत कर लाने या डाट साब बहुत बहुत स्वागत है जी प्रोग्राम चाहिए डाट साब कुरान सब तो पहला एहम जड़ा सवाल हो एई उठता है कि कुरान है की? बिसमिल्ला इरहिम एक सेंटेंस में अगर हम इसका जवाब दे तो होता है कि मसल्मानों का ये इमान है कि ये ल्लह की किताब है लेकिन ल्लह की किताब कैसे ये जानना बहुत जलूरी है इस दुनिया को खुदा ने बनाया अपनी उस मखलूख के लिए जो उसे सबसे ज्याद अजीज थी जिसे वो हमेशा की जिन्दगी देना चाहता था जिसको शामिल करना चाहता है हमेशा भरी जिन्दगी में तो उसके लिए कुछ उसूल भी होना चाहिए उसके लिए कोई ट्रेनिंग प्रोग्राम भी होना चाहिए उसके लिए कोई तालीम भी होना चाहिए इस सिस्टम को लेके जैसे कि मैं मिसाल दूंगा और खास्तोर से बहुत से लोग सुनने वाले इस बात पर गोर करेंगे कि इस मुलक में एक बड़ी तदाद सनातन धर्मी भाईयों के रहती है जी उनकी आँ मन उसमिर्ती जो उनकी धार्मिक किताब है उसमें धर्म के दस लक्षन बताए गएं नमबर एक धहरे नमबर दो छहमा नमबर तीन मन निकरे नमबर चार चोरी नकरना नमबर पांच इंद्र निकरे नमबर छए पवित्रता नमबर साथ अंदकार को दूर करने वाला ग्lorन नम्बर आठ सुबुदी, नम्बर नौ सत्य, नम्बर दस चोरी न करना यानि ये वो कारे हैं जिन से बचना है इनसान को करना है तो ये धरम बनेगा हज़रत मुहम्मद صلی اللہ علیہ وسلم ने जो डिफनेशन बताई उसका सार मैं आपको बता रहा हूँ फरमाया कि जिस सरश्टा ने हमें पैदा किया वो हमसे क्या चाहता है, उसकी चाहत को धरम कहते है उसको अरवी में दीन कहा गया तो वो जिन्दगी के वो अखलाकी असूल कुछ होना चाहिए वो सारी बाते खुदा या तो अपने मूँ से करता या वो किसी आदमी का इंतिखाब करता सबसे आखरी रसूल की शकल में हज़रत मूँ से किताबे उतरी आप मूँ से पर जो अल्लह ने असूल उतारे जो अपनी जुबां से कहल वाए उसी का नाम कुरान है ज़्यादा एदी एहमित है कि कुरान दी ते फिर एजदे कोई ना कोई जिड़े ओ हक भी होनकी डाट सब इसके हक कुबूल करने के बाद एक अल्लह और इसकी रसूल को मानने के बाद आज हमारे पास मूँ से की जो तालीम है वो दो ही शकल में मिलती है नमबर एक खुरान और नमबर दो आपकी सुनत आपकतन या तो कमी हुई या उसे बढ़ा दिये गए हज़रत मूहमस ने इन्सान की जिन्दगी के वो तरीके मिसाल के तार पे ल्लह कुरान में कहता है अकीमुस्सलात नमास पड़ो नमास को कैसे अदा किया जाएगा ये तरीका नबी ने बताया जिन्दगी के और बहुत से चीज़े बताई तो वो सुन्नत होती है ये कुरान जो आप पे उत्रा इसके मेरी नजर में दो हख है एक तो उल्माई दीन के हैं जो स्कॉलर्स बहुत बड़े बड़े वो इसको समझें इससे मोती और जोहर निकालें तहे तक जाएं और हर जमाने के लोगों के सामने रख दें एक तो वो है और एक है हर मुसल्मान के लिए जो आम मुसल्मान है उसके लिए हख जो आम मुसल्मान के लिए हख हैं वो हैं पांच हर इनसान को हर मुसल्मान को ये सोचना होगा कि ये पांच हख हैं जो अदा करेगा जी, मुसलमा आना दे पांच हख ओ कि वे ने जी केड़े हख ने हो सबसे पहली चीज और सबसे अवजल ये चीज है, वो है उस पे इमान लाना पहला हख जो कुछ कुरान दे वेच लिखे हुए है ओ बिल्कुल सही और बरहक है जी, अल्लह ने खुद कुरान में सूरे नमबर दो, आयत नमबर दो सब्चासी में कहा कि सबसे पहले हमारा रसूल इस पे इमान लाया जो हमने वही की और तमाम मौमिन इस पे इमान लाये, तो पहला इमान फिर अल्लह ने खुद कुरान में हुकम दिया और आप कह सकते हो कि जब हम मुसल्मान हो गए तो हमारा तो इमान है, नहीं अल्लह ने कहा खास तोड़ से सूरे नमबर चार, आयत नमबर 136 में यायोह लजीन आमनू ए अपने आपको मुसल्मान कहने वालो, इमान वाला कहने वालो आमिनू बिल्लह वरसूलही वलकिताब लजी नजला अला रसूलही इमान लाओ अल्लह पर उसके रसूलों पर, और जो अल्लह ने किताब दी है उस पर, यानि आपको दोनों चीज़ों पर इमान खाली कहना नहीं है, बलके इमान लाना है, और इमान बड़ी अहम चीज़ है, अक्सार सवाल उटता है किस तरह का इमान, हर मुसल्मान दावा करेगा कि मेरा गुरान पर इमान है कि अल्लह की किताब है, मैं आप से सवाल रखूं, हिंदुस्तान में बहुत कम तादाद में जहर नहीं होता, लेकिन कोई शच्छ सुझे हाथ नहीं लगाता, लोग ऐतियात करते हैं, क्यूंकि उन्हें डर है कि कहीं ये, जला ना दे, आप सोचिए कि पर ये कैसे मुसल्मान हैं, इमान रखने वाले, कि उनका तरीका कुरान से हटके हो, इमान इस बात का लाम है कि ज जब आपने कहा कि ये खुदा के भेजेवे उसूल है, ये खुदा के भेजेवे तरीका है, ये खुदा ने हमारे लिए भेजा है, हमें जिन्दगी में एप्लिकेंट करने के लिए भेजा है, कि हम इससे एप्लाई करें, तो फिर आपकी जिन्दगी और इससे अलग नज़ आती है तो ये इमान नहीं है इसलिए जान कर और जोड़ देकर खुरान ने कहा यायोह लजीना आमनू आमेनू बिल्लह अल्लह पर उसके रसूलों पर और किताब पर इमान लाओ तो इमान का मतलब होता है कि आपकी जिन्दगी फिर उसकी हुकम की तरहाँ चले उसके हुकम पर चले उसकी हुकम के पर चलती ही नजर आना चाहिए इससे एमान के तक पर तो बाद होर केड़े रहाख ने जिततों पांच-दस्यासी तो उसके पांच हुक इसका दूसरा हक बड़ा एहम है कि इसकी तिलावत की जाए तिलावत कहते हैं से पढ़ा जाए पढ़ा जाए जी अब आम तरीके से हमारे या यह जब तिलावत का आता है तो उसमें होता है कुछ सवाब मिलेगा हम किसी खास मौके पर पढ़ें क्युंकि पुरान ने खुद इसकी तिलावत के लिए हुकम दिया सुरे नमबर इठारा आयत नमबर 27 में कहा वतलू मा उहिया इलैका मिन किताब रबिक पढ़ो जो तुमारे रब ने तुम पर किताब उतारी है जो रब ने उतारी है इसको पढ़ो दूसरी जगा सुरे 29 आयत नमबर पैंतालीस में कहा उतलू मा उहिया इलैका मिन किताबी वाकिमुस्सलाथ। पढ़ो इस किताब को और नमाज में भी इस कुरान को पढ़ो। जी। तो मालूम हुआ कि इसकी तिलावत करना हम सब पे है। हम सब इसकी तिलावत करें। लेकिन तिलावत के पीछे कोई मकस्द होना चाहिए। वज़ा क्या है कि हम इसकी तिलावत करें। लेकिन ड़र सब जड़ा एक होर बड़ा एहम सवाले थे एए उटता है कि कुरान दी तिलावत एक खास मौक्यां तक महदूद होके रहगी है। कि ये जायज है। नहीं बिल्कुल नहीं बलके कुरान खुद हमसे कहता है सूरे नमबर 28 महाज़र चाहता हूँ आयत नमबर 85 में अल्ला कहता इननलजी फर्जा अलैकल कुरान आप पर कुरान फर्ज किया है इसकी तिलावत करें और तिलावत के हक के साथ अदा करें। सवाल यह है कि किसी खास चीज़ करें नहीं अक्सर लोग कहते हैं कि तिलावत क्यूं की जाएं क्या वज़ा है तिलावत करने की बड़ी अहम चीज़ है आप बताईए कि इस दुनिया में जब हम रहते हैं हमारा ये जिसम है हमारा मुसल्मानों का जो अल्लह के रसूल ने ह हमें तालीम भी हमारा ये मानना है कि एक तो इनसान का ये जिसम है जो हमें नजर आता है और एक इसकी अंदर हमारी शक्सियत है इसे रूह कहते हैं इस जिसम की कुछ जरूरते हैं देखी इस जिसम को कहा जाता है ये सारे लोग मानते हैं कि ये जिसम मिट्टी से बना है इस लेकिए इसकी तमाम खुराग जितनी भी खुराग है वो इसी जमी पर पैदा होती है, सारी खुराग इस जमी पर इसको ढखने के लिए कपड़ा चाहिए, सारे कपड़े इसी जमी पर पैदा होते हैं, कहीं और नहीं होते हैं, इसको सर ढखने के लिए एक चाहिए, ये बिल् वे रूह, वो यहां का मसला नहीं है. व आसमान उस, उस जम्हें, उस जगा का, उस मखलूक का, उस दुनिया का है. वो वहां से आती है. तो इसकी खुराक भी फिर वहीं से आएगी. एक्चली गुरान इहें, जब हम यहें मानते हैं कि अल्लह की किताब है, валलह का किलाम है, तो फिर ये उसकी रूह की खुराक होती है हमारी जो आत्मा हमारी जो रूह है उसकी खुराक का नाम है तिलावत जब हम तिलावत करते हैं तो हमारी रूह को उसकी खुराक मिलती है रूह ताजा होती है रूह तरो ताजा होके रहती है तो जिसम को ताज़ा रखने के लिए यहां खुराक चाहिए और रू को ताज़ा रखने के लिए और रू को ताज़ा रखने के लिए कुरान की तिलावत यानि अल्ला की भेजी वी तमाम किताबों पर जो हमारे पास कुरान है ये उदे विच ता समझ नहीं हों दी ते फिर उदा असल तरीका की होएगा सबसे पहली चीज़ तो यह है कि मैं तमाम मुसल्मानों से कहना चाहूंगा कि कुरान की अरबी इतनी मुश्किल नहीं है बहुत आसान है दूसरा उल्माए दीन ने हम पर बड़ा इसान किया कि उसे हमारे लिए ट्रांसलेट कर दिया और तरजुमा करके हमारे पास मौझूद है उससे हम मदद हासर कर सकते हैं लेकिन ये बात बिलकुल आपकी ठीक है कि जब तक उसको हम मतलब नहीं समझेंगे तब तक हमारी समझ में पूरी तरह से पुरान नहीं आसकता उसके तिलावत का फाइदा नहीं हो सकता मैं आप मुझसे आगे पूछेंगे कि इसकी गिज़ा कैसे है या ये बात कैसे है जो मैंने आपके सामने पेश किया रू की बात ये खुद कुरान ने कही है हम पढ़के लिकल जाते हैं हमें पता नहीं चलता आपका सवाल आएगा तुम बताओंगा कि कुरान में कहां कैसे लिखा है अगर हमें तरजुमा पढ़े हैं और फिर इसकी टावलत करें तो हम पर ज्यादा असर होगा यकीना इसको समझना ज़रूरी गिज़ है रूदी गिज़ है ओ किस तरी के ना रूदी गिज़ा अपके वे कह सकते हैं देखे इसको कुरान ने बड़ा अच्छा खुदी एकस्प्लेइन किया है ए जड़ी गल कुरान ने एकस्प्लेइन कीती है या फिर हजरत मुहमद साहब ने एकस्प्लेइन कीती है हुदूर सल्वे सल्म की हदीसों से इसकी एहमियत पहसे चलती है लेकिन कुरान खुद इसको जिकर करता है सूरे सौाद में बड़ी तफसील से किया है सूरे नंबर 38 आयत नंबर 71 बाहत्तर में अल्लह तबारा को ताला फर्माता है वैस काला रबुका लिल्मलायकती इन्नी खलकुन बशर मित्तेन के फरिश्टों से अल्लह ने कहा कि मैं इस जमी पर मिट्टी से इन्सान को पैदा करूँगा एक बशर बनाओँगा फैज़ा सववेता हूँ जब मैं उसे बना दूँ उसको शकल दे दूँ उसको सब कुछ बना दूँ और फिर उसमें मैं अपनी रूह भूग दूँ ठीक है मिन रुही फकाउलह साजिदीन तो तुम लोग सब सजदा करना हमारी आम तरीके से आपने सुना होगा कहा जाता है कि फरिष्टों से सजदा अल्लह ने कराया शैतान ने मना कर दिया ये सजदा किस चीज़ को था इन्सान को नहीं ये अलफाज बड़े एहम है अल्लह तावारा को ताला फर्माता है कि मैं बनाऊंगा मैं फिर दोर आ रहा हूँ सुरे नमर 38 सुरे सुद अपनी रू डाल आयत नमर 71 फरवाया वनफ़क तू फी रूही जब मैं उसमें रूह फूग दूँ अब उसमें हम ये नहीं कह सकते का अल्लह ने रूह डाली फूगना अल्लह का अलग है यानि इल्म डाल दूँ एक माइना ये लिया जाता है मैं इनसान के अंदर एक खास शक्सियत पैदा कर दूँ लेकिन ये तैह है कि जब पुरान ने फर्मा दिया मैं इसमें रूह फूग दूँ तो ये तैह हो गया कि इस जिसम के साथ साथ उसकी रूह भी है अब रूह को खाना कौन देगा रूह को ये गें ये चावल ये डाल ये तो नहीं चलेगी ये आस्मा की तरफ मसला है ये ल्लह का तरफ मसला है अल्लह ने इस जिसम को इस मिट्टी से बनाया यहां उसकी पैदावार कर दी लेकिन रूख का मसरा वहां का है तो इसलिए उस रूख की गज़ा के लिए तिलावत का हुकम हो गया वतलू माओ याले का तेरे रब ने उतारा इसलिए के तू इसे पढ़ो ते डाड़ साब फिर ओ ऐसे करके होंदे है कि आप जो दो तार्मी का स्थानते जाने है तो उते जाके नीन बहुत होंदी है सकून होंदा लोग के अंदे में देखिए वहां नैच्रल है कि जब जहां पर खुदा का जिक्र होगा अल्लह तबारग उताला की कुरान की तिलावत होगी उसका नाम लिया जाएगा उसका जो नाम खुद जया है तो ज़रू को स kon मिलना जिस जगह पे जिटनी जतनी सच्चे दिल से नाम लिया जाएगा जितनी तरीके से लिया जाएगा उतना ही वहाँ पर गिज़ा मिलेगी इसलिए कुरान जो है इसे खाने के लिए तिलावत कैसे करें इसका भी हुकम देता है किसके कुछ तरीके हैं फरमाया सूरे नंबर दो आयत नंबर 121 कि अल्लजीना आतैनाहूल किताब यतलूनहु हक्का तिलावती कि वो लोग जो जानते हैं हक के साथ अदा करते हैं इसके कुछ हक हैं आप पूछेंगे तो मैं एक एक करके हक बताऊंगा कि क्या हक हैं जिस हक से अदा करें तब इसकी रूख की गज़ा सही मिलेगी मैं मिसाल दूँ खाना खाते हैं हम पेट भर जाता है हमारे लिए ज़रूरी है आप एक रोटी हाथ में रख लीजे कुछ सबजी रख लीजे खा लिए पेट तो जब भी भर जाएक एक प्लेट में निकाल के रखिए एक होता है कि मेस पे यह दस्ता खान पे सलात और सारी चीज़ा सजाईए और बड़े सुकून से खाईए तीनों खानों में फरखे ऐसे ही इसकी तिलावत के लिए कुछ एहम चीज़ हैं जो बहुत जरूरी है ओकड़े चीज़ाने जी सबसे पहली चीज़ है तजवीद यानि हुरूफों का पहचानना समझना उसको अदाईगी करना क्यूंकि अर्बी में बहुत से ऐसे लवज हैं जिन में थोड़ी बहुत उपर नीचे करने से मीनिंग बदल जाता है फिर आता है कि इसका रोज मामूल बनाना कि इनसान रोजाना जिस तरह उसको खाना रोज चाहिए गिज़वी रोज चाहिए खुशहाली खुशफहमी के साथ खुशइलहामी के साथ कि इनसान एक रोजा बना लिया आपने सुना होगा बहुत से लोगों ने कहा कि सुबा को फना सूरत पड़ो अब दस दिन तो दिल से पड़ी ग्यारवें दिन मजबूर होके पड़ लाए दिल कहीं और दिमाग कहीं और नहीं बड़ी खुशहाली के साथ बहुत खुश अखलाखी के साथ बहुत सबर के साथ पिर है जाहिरी बातनी अदब यानि हर दिखे भी बतन और दिल से भी हो यह नहीं कि हमने जाहिरी तो गुरान का इतना अदब कर लिया कि उसको गिलाफ में लपेट के इतना हूँचा रख दिया लेकिन उसका दिल में कोई नहीं दिल का अदब यह है कि जो वो कह रहा है वो हम करें और फिर होता है ठहराओ के साथ पड़ना यह बड़ा एहम हुकम है अक्सर तिलावत में मैं बड़ी माज़त के साथ इस तरफ धियान दिलाना चाहता हूँ आपका आपने रमजान में देखा होगा मैं सब को शामिल नहीं करता जो असली आलिम हैं जो असली कारी हैं वो कभी यह गलती नहीं करते हैं लेकिन आम तरीके साथ आपने देखा होगा इसी स्पीड से पढ़ा जाता है इतनी स्पीड से पढ़ा जाता है कि वो समझ में नहीं आता कुरान खुद क्या कहता है वरततिल कुरान तरतीला कुरान को ठहर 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 के पड़ो अल्ला के रसूल से हमें मिलता है कि आप हर रकात हर आयत पे रुकते थे और फिर इसको हिफ्ज करना ज्यादा से ज्यादा जुबानी याद कर लेना जिससे हम नमाज पड़ सकें ये चंद और इसके अलावा भी कुछ है ये इसके हक हैं कुरान के जो एक तिलावत के लिए जरूरी है तो डाट सब अक्सर करादे बेच एह देखे जाना है कि जदो कुरान दी तिलावत हों दिया है ता अगर कोई बंदा या कोई व्यक्ती उपर जाना जाना है ता हिफाज़त वज्जों कुरान दे उते कपड़ा पाला जाना है या फिर उपर जानतूं या उपर लंगन तो प्रहेस किता जाना है कि ये ठीक है देखिए ये तो बना लिया गया जाहिरी और बातनी अदब बहुत जरूरी है यकीना उसमें अल्लह का कलाम लिखा है हमने अल्लह ने जो अल्फाज बताए वो लिखे है लेकि लिखे तो हमने पैन से लिखे है छापे खाने में छापे है उसको ठुकराना उसको गिरा देना ये बेद भी है लेकिन किसी वज़ा से आदमी उपर जा रहा है, नीचे आ रहा है, ये दिखावटी पन है इस से ज़्यादा तो बेज़ती आम तरीके से हम जब करते हैं जब कुरान के हुकम के खिलाफ करते है कुरान घर के अंदर रखावा है, उसमें दिया है कि आप अखलाक से बात कीजिए, आप जब मुँ खोलिये तो आपके अखलाक से हों हम उसी घर में, उसी कमरे के अंदर, बत्तहजिबी, गालियां, सब कुछ बर रहें, डांट रहें, चीख रहें, पुकार रहें अल्ला कुरान में कहता है, सबसे बुरी आवाज गधे की है, हम गधे की बुरी आवाज से ज़्यादा बड़ी आवाजें निकालना हैं, ये ज़्यादा बड़ी बेद भी है, रहा सवाल इस बात का कि किसी कोई शख्स को एक जीना है, मैं नीचे बैठा पड़ रहा हूं, जीने पे तो जाएगा, कुदरती तोर पर जितने काम होते हैं उनके लिए कहीं मनादगी नहीं है, लेकिन जान बूच कर इसको नीचे दिखा देना, ये मना है, ये अदब है, अदब ये नहीं है कि एक आदमी उपर नी जा सकता, हिल नी सकता, ये नी कर सकता, कुरान तो च कोशिश ये करना चाहिए, कि वो इस तरहां से बैठे, कि लोग उसके पीछे से ही गुजर जाएं, लेकिन अगर कहीं मजबूरी है, तो कुरान उसको मना नी करता, कुरान अपने हुकम के खिलाव वर्दी को मना करता है, इस तरह के जाहरी चीज़ से मना नी करता है, जी, अ डर सब एक जीड़े अपा गला कीती है गियाने, चर्चा कीती है गिया, आम लोकां देले चर्चा है गिया, जीड़े हक ने, आम लोकां देले जीड़े हक तुसी दसे ने, तुसी किया कि स्कॉलर्स दे उते, विदवान दे उते, तार्मिक माहर, लोकां दे उते, या जीड कि अमाए दीन के इमान में फरक नजर आना चाहिए है। खुदा ने कुरान में खुद कहा आमान रसूल पहले इस पे इमान रसूल लाए। रसूल का इमान का क्या आलम था। आप जिन्दगी का एक पल कुरान हकीम के हुकम के खिलाफ नजर नहीं आ सकता। फिर मुमिनीन या निसाबा उस दोर के हुकम तो उनके लिए है। हम सब के लिए भी आता है लेकिन पहला हुकम उनके लिए है। हज़त आशा सिद्धिखा रजियल्लाव ताला आनहा हम सब की माँ इस उम्मत की माँ फर्माती हैं कि अगर कुरान समझना या देखना है किसी को तो नबी करीम स को चलता फिरता देख लें आप चलता फिरता कुरान थें तो उल्माए दीन के लिए जरूरी है कि जब इमान उनका इमान बिल्कुल नजर आए। मैं बड़ी माज़त के साथ कहता हूं कि चंद लोग को छोड़ दिये जो हमारे लिए आइडियल हैं लोग अपने आपको आल साथ उसके खिलाफ देखते हूं इसका मतलब है कि उसके इमान में कहीं कमी है दूसरी चीज़ आगई तिलावत हाफिज और कारी उनकी खिरात ऐसी हो मैं किसी को सपोर्ट नहीं लेकि मिसाल दे रहा हूं आपने तराबिया आजकल आती हैं साओधी अरफ से खाने कावा से व तिलावत का हाफिया है बहुत से कारी यकीना पढ़ते हैं लेकिन प्रैक्टिस के लिए नहीं इस गिज़ा की नियस से पढ़ें लेकिन आम तरीके से आपको 100% नहीं नदर आएंगे हैं बड़ी तदाद है जिन से हमें सीखने को मिलता है ये उल्माय दीन नहोते तो हमें चाहिए ये उनका हाफिए लेकिन ड़सा भी होर बड़ी एहम चीज़ जड़ी तुसी कह रहे हूं कि जड़े आलिम ने जड़ा कुरान नों पढ़ना जान देने कारी ने उननों उस तरीक के नल पढ़ना चाहिए तांके कुरान दा जड़ा हाक है अदा हो सके लेकिन अक्स किसी भी तरह हो हमने सुन लिया बड़ा सवाब का काम है ये हमारे जहन बना दिये गए की खाली सवाब तक में अदूद रखे जा सकते हैं कुरान को पढ़ना सवाब तो जब होगा कि उसने जो हमने पढ़ना है उस पर समझें और उस पर अमल करें मैं अभी आगे चलके हम सराटे से पढ़ गए बलके इस पे तो ज़्यादातर चांस ये होते हैं कि हम गुना में जा रहे हम बेद भी कर रहे हैं नभी पाक सल्ले सल्लम मैंने आपको बताया कि हर आयत पर रुकते थे कुरान खुद अपने लिए हुकम देता है वरततिल कुरान को ठहर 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 के पड़ो और हम एक फराटे के साथ पढ़ लाएं कि हमारे जहन बना दिये गए ये कमिल्मी की बात है मस्जितों में बस जल्दी से जल्द खतम हो जाए एक शुरूआ हाफिज साब पढ़ लाएं और अपसोस की बात यह है कि मैजॉर्टी हाफिजों की मतलब नहीं जानती उ उसका उन्हें सिर्फ रटावा होता है बहुत बड़ा रुदबा है बहुत बड़ा मेनता काम है बहुत अहम काम है लेकिन रटना नहीं क्यों याद किया गया इसलिए कि हमें जबानी याद हो जाए तो चलते फिरते खुरान के वो हुकम याद आएं जो इनसानियत भाइचारगी और तमाम हुमिनिटी के लिए बहुत जरूरी है हुमिनिटी को बचाने के लिए जरूरी है और अगर यह नहीं हुए तो इसका माइना कुछ नहीं हो जाता इसलिए जरूरी है कि उससे समझे भी तो हम जो मज़ितों में यह देखते हैं बलके हमें चाहिए कोशिश करें कि हाफिजों से कहें कि आप एक घंटा नहीं दो घंटे लगाईए लेकिन ठहर ठहर के पढ़िए और सुनने वालों को भी चाहिए कि वो पढ़के जाएं आज मुझे एक पारा मेरे मस्जिद में होता है तो वो पारा पढ़के जाओं उसका मतलब पढ़के जाओं जिससे वहां दुबारा से समझ में आए लेकिन अफसोस यह है कि हमारी है एक सवाबी एक को बात करके कर दी गई है तो इसकी हमें कोशिश करना चाहिए मैं तो आपके समाम सुनने वाला से दर्खास करूंगा कि रमजान कुछ महीने बाद आने वाला है अभी से तैयारी करें और अपने हाफिजों से कहें कि नहीं वो जोड़ से जाएं हलके हलके ठहर ठहर के पढ़ेंगे वक्त ले लें हम दो ढ़ाई घंटे ने निकाल सकते और फिर हम इसका रिजल्ट देखें हमने जब इस नियस से देखेंगे तो हम पर रहमत और बरकते आएंगी लेकिन डाट साब समझेता है यह जानदा है कि एक जड़ा रमजान दे वेच कुरान नो मुकमल कर लेना एक बार पूरा उदा जड़ा अधियन कर लेना उसनों अफजल मनने जानता है ते उसे लड़ी दे तहत फिर अगर ठहर ठहर के पढ़े जाओगा या फिर उसमी निदे विच मुकमल नी होगा ते फिर पहले तो यह है कि सुनने के हद तक एक पारा अगर रोस पढ़ें तो हो सकता है लेकिन फिर भी ना हो तो कोई शर्त नहीं है एक महीने में कुरान पूरा हो रमजान में यह कोई शर्त नहीं है कहीं शर्त नहीं है खाने काबा के अंदर एक पारा पढ़ा जाता है नसाबा से ऐसा सुबूत मिलता हो कि एक महीने में ही खत्म करना है जी जी अपा हक दे उते गल कर रहे सी टाइम अजाज़त ने दिन दा होर केड़े को हक ने जड़े अपा कुरान देदा इसके बाद आम मुसल्मानों पे तीन और हक हैं आप पूछेंगे के करके मैं इंशालला तफसील से आपको बता हूँ जी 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 फिलहाल जड़ा आओ समा इजाज़त ने दन्दा के अग्ये तफसील दे वेचे विस्थार दे विच गल करिये इसलिए एक अलबादा सिलसला सी एती खतम कर दिया है ते आउन वाले जड़े एपिसोड दे वेचे असी पूरे होर विस्थार दे वेचे गल बात करांगे फिलहाल ड़ाट साब तो सी स्टूड दे वेच चाहे अपना कीमती समा तो सी दता है इसलिए थाट आप बहुत बहुत शुक्रिया शुक्रिया तो एसलिए ड़ाटर कमाल अली खान जिना ने आज जो कुरान दे उते गल कीती है गियो दे हक दे गल कीती है गिया ते और वाले जड़ा एपिसोड दे वेचे असी होर विस्थार दिना ले जानांगे फिल्हाल ए प्रोग्राम ए चर्चा मैंनो ए थी खतम करें दे दिवा गया तानवाद